हेलो दोस्तो इंटरनाशनल फ्लैटो की आज की इस नई वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि फ्लैटो को लेकर कौन कौन सी जरूरी खबरे सामने आ रही है तो पहली बड़ी खबर यहाँ पर Qatar Airways की तरफ से आ रही है आपको बता दे कि Qatar Airways इस समय दुनिया के 140 लोकिशन से अपनी फ्लैटो को चालू कर चुकी है जी हाँ दोस्तो इस बात की जानकारी खूद यहाँ पर Qatar Airways ने अपनी टुटर हैंडल अकाउंट से टुट करके दी है कि वो इस समय दुनिया के 140 डेस्टिनेशन से अपनी फ्लैटो को चालू कर रही है इसके साथ साथ दोस्तो अगली अपडेट यहाँ पर US की तरफ से आ गई है आपको बता दे कि US में अब फिर दुबारा से करोना वारेस की किसिस बढ़ने लगे हैं जिसके बाद आप यहाँ पर US में ट्रैवल करने वाले लोगों की संक्या में कमी आ गई है जी हाँ दोस्तो यह US के लिए बुरी कबर है इससे पहले US में कुछ दिन पहले करोना वारेस की किसिस काम हो गए थे लकिन अब फिर दुबारा से दीरे दीरे इनकी संक्या बढ़ने लगी है इसके बाद यहाँ पर फ्लाइट से ट्रैवल करने वाले लोगों की संक्या में कमी आ गई है जिस कारण से यहाँ पर इंटरनाशनल फ्लैटों में भी गिरावट देखने को मिल रही है इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट यहाँ पर ओमान और सौधी अरिबे की फ्लैटों को लेकरा रही है तो आपको बता दे कि दोनों देशों के बीच में फ्लैटों की संक्या को बढ़ाने के लिए इन दोनों देशों के सिविल मंत्रालेने बीते कल एक वर्चुल मीटिंग की और इस मीटिंग में इस बात का डिसीजन लिया गया है कि आने वाले समय में दोनों देशों की फ्लैटों की संक्या को बढ़ाई जाए इस समय केरल के कोची और तिर्वंदरपूरम से ओमान के लिए फ्लैटे आपरेट की जा रही है और इसके अलवा भारत के भी कई बड़े एरपोर्ट जैसे कि दिल्ली मुंबई इन एरपोर्ट से भी ओमान के लिए फ्लैटे चालू हो चुकी है और अब यहाँ पर ओमान सौधी से भी अपनी फ्लैटों को बढ़ानी की बात कर रही है इसके साथ आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर अफगानिस्तान की तरफ सारी है तो अफगानिस्तान की तरफ से यह जानकारी सामने आ रही है कि अगले तीन दिनों में अफगानिस्तान से इंटरनाशनल फ्लैटे चालू हो जाएंगी यहां पर बीते कल भी कतर एरविच की तरफ से कुछ स्पेशल फ्लैटर को ऑपरेट किया गया जिसमें कि कुछ यूईस के नागरी थे जो कि अफगानिस्तान में फसे हुए थे उन लोगों को वहां से निकालने का काम किया गया है तो दोस्तों यह सारी खबर आ रही थी इस समय अंतर राश्ट्रो डानों से जिसकी जानकारी आप करके